फिर से दोस्तों एक नई वीडियो और नई जनकारी के साथ जो कि हमारे पास टीबियस विक्टर थिरीवल वाली बाइक न्यू मोडल और यहां पर क्या है इसमें इस पार पलक में करेंट नहीं आ रहा है तो फैनली इसे चेक करने के लिए हमें कैसे चेक करना होगा यह बाइक धर के करेंट आता हा पलस वाला वायर और यहां पर यांपर ऑड़ोरी से ट एक मध्यार बाइक लगा के कि हमारी गंधया और यहांए तो यहां पर कोई अब यहां से charging well, letting, इन दोनों में आनकी दिखकत आ सकता है. अगर battery वाली wire में current में नहीं आए तो फिर आपको क्या करना है? आर्मेचर वाली wire में चेक करना है. यहां से पीला वाल वायर में current कि यहां से इस पार आ रहा है या नहीं आ रहा है? यह देखें आप. तो यहां पर भी जरा सभी इस पार नहीं कर रहा है इसका मतलब है दोस्तों कि इसकी जो है आर्मेचर कोयल उन चीजों में दिक्कत है यह वायर हमारा पीला वाला अंदर से आता डारक्ट और रेगलोटर में जाके फिर यहां वहां से हमारा बैटरी चार्जिंग के लिए और भी स्टार्टिंग के लिए वो काम करता है यह जो आप दो वायर देख रहे हैं इसमें आप इस तरही के से ना चेक करें कि हमने एक वायर लगा के चेक किया यह पीकप कोयल की वायर होता है रेड वाली जो कपलर है हमारा तो फैनली दोस्तों चलिए हम इसकी मैगनेट की कवर को खोलते हैं और हम देखते हैं मुझे पूरा सक लग रहा है कि इसकी जो आर्मेचर क्वैल है उन चीजों में दिक्कत है यहां से मैं लगा के आपको एक बार उधर से दिखा देता हूं फिर आप थोड़े दिल में यह ची होता है पता नहीं यह फेक वीडियो हो सकता है पर यहां से हम लगा के चलिए हम किक करके दिखाते हैं कि गया उनुकि यहां से देखिये मैं किक लगा रहा हूं आ है All the company अफ यह होता है उसकी वायर कट हो चुकी है तो यहां से में सारा वायर को निकालना पड़ेगा सारा सौकिट को खुलना पड़ेगा और फिर मैं दिखाता हूँ तो अगर आपके पास यह बाइक है या टीब्यस की स्टार सीटी पलस बाइक हो या विक्टर बाइक हो अगर इतनी किलोमेटर चल चुकी है तो आपको चाहिए कि हमारे मैंगनेर तरफ से खुलवा के इसकी नट को चेक करा लेना चाहिए और मकनिक भाई को भी चाहिए कि इस नट को हमें परावर चेक करना है या अगर 35 जार पर वैसे हमारा टैमी चैन भी खराब हो जाता है उस समय भी अगर हम कोल देए इस नट को में जरूरी पूरा फुल टाइट करना होता है तो यहां से यह तीनों एलंकी वाला बोल्ड है तो चलिए हम इस बोल्ड को निकालते हैं और सारा पार्ट को फिर लाते न्यूपार्ट और फिर इसमें हम लगाएंगे अब यहां पर काम देखे क्या करना पड़ेगा हमें क्रेंट से इसमें अलाके हमने दूसरा बैटरी भी लगा के देखा चार्ज वाला तो क्रेंट प्रापर आ गई तो इसकी में हम को टाइट करने के लिए उसे हमें सेट करना है यहां से हम मैगनेट निकाल लेते बाहर और आपको भी हम दिखा देते हैं यह देखें देखें क्या हाल है और मेचर यानि कि पूरी तरीके से खतम हो चुका जो बॉल बेरिंग होता है वो सारा चीज तूट चुका है और इसके जड़ी से इसकी बाइक में एकरन की पृब्लम आ गई और पहले भी दिखत करता होगा जब बैटरी चारजश молो होने पर यह बाइक में करेंट हीर नहीं आता है एसे में आप बाइक चला सकते हैं नया बेटरी डालके और चारज़ वाली बैटरी डालके और आप चलाना चा जो टाइमिंग चैन है इसकी यह चीज तो अला कि ठीक ठाक लग रहा है मुझे टाइमिंग चैन हम चैन्ज नहीं करेंगे चलिए इधर से हम दो तीन पार्ट को चैन्ज करते हैं देखे दोस्तों आर्मेचर कोयल जो है वो यानकी पूरा नहीं कटा है दो चार सौकिट ऐसे है जो कि वो कट चुके है तो यहां पे हमने नया कोयल लेकिआ आया इसका यह देखे बॉतल यह अर्मेचर कोयल बिल्कुल से मुस् الخलाक में लेकर आएधर का दोसरा नम्बर इसकी जो अनवें हैं इस इस यूनुफ ऐसाद है इस नट तो आपको नया लेकर दो फैनली इसकी वज़े से इस बाइक में करेंट नहीं आ रहा था और यहां पर हम बैटरी को भी लगाएंगे इसका सेल्फ की सेल्फ इस्टाइड भी करेंगे तो चलिए फटा पट से यह सारा काम करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं यहां से आर्मेचर ख़वाल लगा के बिल्कुल कंप् तो फैनली इसमें करेंट आ चुका है अब हमें क्या करना है बैटरी बगर लगा के इंजनवाल डाल के इसे स्टाट करते हैं